Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार, मैं Pintu Singh Yadav आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, मनी लॉन्ड्रिंग केस में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि इनडायरेक्ट इन्फोर्समेंट जो डायरेक्ट जो एनफोर्समेंट होता है यानी कि जो ED होती है, उन्होंने कई अहम सबूत जुटाए हैं। इसी आधार पर अब बाहुबली कहे जाने वाले Mukhtar Ansari के बड़े भाई जो कि बहुजन समाज पार्टी के सांसद हैं, AFzalansari को समन जारी किए जाने की तैयारी की जा रही है। बाहुबली Mukhtar Ansari के बेटे अब्बास और साले अतीफ रजा से पूछताछ में कई सारी जानकारी जो है वो कहीं ना कहीं सामने आई है। वहीं बात करें तो सूत्रों का कहना है कि Mukhtar Ansari के सलाखों के पीछे होते ही उससे जुड़े लोगों को राजनीतिक संरक्षण AFzalansari ने प्रदान किया था। इसके साथ ही विकास कंस्ट्रक्शन, अंसारी कंस्ट्रक्शन समेत अन्य फर्मों की मदद मिली है। इसके पीछे भी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर अफजाल और उनके सहयोगियों के साथ होने की आशंका जताई जा रही है। ED के अधिकारियों ने बैंक खातों से लेकर प्रॉपर्टी के दस्तावेज खंगाले तो कई ऐसे तथ्य सामने आए जिसके आधार पर कुछ सवालों के जवाब AFzalansari की ओर से मिलने की बात कही गई। इसी आधार पर अफजाल को सम्मान भी सम्मन भी जारी किए जाने की बात कही है। माना जा रहा है कि अफजाल से पूछताछ के बाद मनी लॉन्ड्रिंग केस में नामजद लोगों और उनके सहयोगियों पर कानूनी रूप से मजबूत शिकंजा कसेगा। इससे पहले भी ED की ओर से AFzalansari का बयान दर्ज किया जा चुका है, जिसमें उनके इनकम टैक्स रिटर्न, आय के स्रोत, घोषित संपत्ति, अघोषित संपत्ति समेत कई अन्य जानकारी हासिल की गई है। फिलहाल इस पूरे मामले में केंद्रीय जांच एजेंसी की जांच का दायरा बढ़ता जा रहा है। मामा भांजे से सवाल लगातार जारी। कस्टडी में दिए गए अब्बास और उसके मामा अतीक रजा से लगातार सवाल जारी है। बताया जा रहा है कि दोनों सभी सवालों का जवाब नहीं दे पा रहे हैं। रविवार के भी कई बैंक अधिकारियों से पूछताछ की गई और फिर उन्हें मामा भांजे के सामने पेश किया गया। इसके बाद दोनों से कंपनी और उनके निजी खातों के बारे में जानकारी ली गई है। छानबीन के दौरान यह बात सामने आई है कि दोनों जांच में पूरी तरह सहयोग नहीं कर रहे हैं, सभी प्रश्नों का प्रमाणिक जवाब नहीं दे पा रहे हैं। ऐसे में इनकी गिरफ्तारी पहले हो चुकी है, लेकिन अब जेल जाने की बात कही जा रही है। तो इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। धन्यवाद।